ओके, बच्चा लोग, इस वीडियो में हम लोग Greatest Integer Function और Fractional Part Function के बारे में देखने वाले हैं। Greatest Integer Function को ही जी I F भी बोलते हैं, ठीक है। Fractional Part Function को ही F P F B short form में बोलते हैं। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ y equals to greatest integer of x, इसका ये सिंबल है। अगर इसका सिंबल ग्रेटेस्ट इंटीजर की बात करें तो ऐसे बॉक्स टाइप लिखते हैं, इसको रीड करते हैं greatest integer of x, greatest integer of x, ठीक है। अगर फ्रैक्शनल पार्ट का बात, सिंबल का बात करें तो इसका लिखते हैं y equals to fractional part of x, ऐसे करके रीड करते हैं। इसका सिंबल है करली ब्रैकेट, ठीक है। और रीड करते हैं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, इसको हम लोग बाद में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम करते हैं Greatest Integer Function को डिस्कस कर लेते हैं अच्छे से। अगर कहीं पे मेरे का लिखा हुआ है y equals to greatest integer of x, इसका अगर प्रॉपर डेफिनेशन तुम जाओगे तो इसको रीड करते हैं greatest among all the integer less than और इक्वल टू एक्स। इसका डेफिनेशन हम लिख देते हैं, वैसे किसी काम का है नहीं, वैसे थोड़ा समझने के लिए ठीक है। Greatest among all the integer less than और equal to x, less than, less than और इक्वल टू एक्स। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 4.6, ग्रेटेस्ट इंटीजर का साइन बॉक्स है, तो इसका मतलब क्या, 4.6 से जस्ट पहले वाला इंटीजर, तो वो क्या होता है, 4 होता है। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 0.2, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा, 0, क्योंकि जीरो से जस्ट, 0.2 से जस्ट पहले वाला इंटीजर क्या है, 0 है। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है माइनस ऑफ 0.2, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा, माइनस वन, क्योंकि 0.2 से पहले वाला इंटीजर क्या है, माइनस वन। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 5, इसका मतलब क्या है, ये तो 5 हो जाएगा ना, 5 एक खुद एक इंटीजर है। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ माइनस फाइव, इसका मतलब क्या, माइनस फाइव, क्योंकि माइनस फाइव एक खुद इंटीजर है, ठीक है। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ माइनस पाई, इसका मतलब क्या, पाई क्या होता है, 3.141, तो ये तो माइनस में चला गया ना, तो उससे जस्ट पहले वाला इंटीजर क्या है, माइनस फोर। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है पाई माइनस ट्वेंटी टू बाई सेवन का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, तो पाई क्या होता है, 3.141, और ये ट्वेंटी टू बाई सेवन कितना होता है, 3.142, ठीक है। तो यहाँ से ये वाला वैल्यू ज्यादा है ना, तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा, माइनस वन, क्योंकि ये जीरो से छोटा हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है greatest integer of, greatest integer of zero plus, greatest integer of zero minus और ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ जीरो, एक एग्जैक्ट जीरो है, एक जीरो से लेफ्ट में, एक जीरो से राइट में, जीरो प्लस मतलब जीरो से राइट में। अभी एग्जैक्ट जीरो तो जीरो हो गया, ये तो इंटीजर है, लेकिन जीरो प्लस ये तो कुछ, ये तो ये इंटीजर है नहीं। अब देखते हैं क्या होता है एक्चुअली में। ये अगर मेरा जीरो है और ये मेरा वन है और ये मेरा माइनस वन है, तो जीरो प्लस मतलब क्या, जीरो से जस्ट राइट में, उसको बोलते हैं जीरो प्लस। इसका मतलब है zero point zero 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 one ऐसे करके, ठीक है। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा है जीरो माइनस जीरो माइनस, इसका मतलब क्या, कुछ नेगेटिव वैल्यू है जो कि minus of zero point zero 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 one ऐसे करके कुछ नेगेटिव है। तो अगर हम लिखते हैं जीरो प्लस का ग्रेटेस्ट इंटीजर, मतलब जीरो प्लस मतलब जीरो से राइट में आ गए, उससे जस्ट पहले वाला इंटीजर क्या है, जीरो है, जीरो माइनस मतलब क्या, जीरो से लेफ्ट में, तो उसके पहले वाला इंटीजर क्या है, माइनस वन, ठीक है, इस तरह से। ओके, अगर मेरे पास मान लो कहीं पे लिखा हुआ है टेन बाई थ्री, तो इसको अगर डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, three point three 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 करके चलता जाएगा। तो इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं थ्री पॉइंट थ्री बार भी लिख देते हैं, ठीक है। तो अगर हम लिखते हैं greatest integer of three point three bar, ये क्या हो जाएगा, तो टेन बाई थ्री ये थ्री से मतलब छोटा है ना, ये चार से तो छोटा है, लेकिन तो इसका Greatest Integer क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है greatest integer two point nine bar, इस बार देखो थोड़ा सा चेंजेस आ जाएगा, ये तुम टू नहीं बोलोगे क्योंकि चेक करो क्या होता है। अगर मेरे पास मैंने लिखा है x equal to two point nine bar, तो अगर हम टेन एक्स करें, टेन एक्स करें तो इसको तो ऐसे भी लिख सकते हैं ना, two point, uh, two, uh, two point nine nine bar, बिल्कुल ऐसे लिख सकते हैं। टेन एक्स अगर लिख दें तो क्या हो जाएगा, twenty nine point nine bar, subtract कर दो तो नाइन एक्स इक्वल्स टू क्या हो जा रहा है, twenty seven, x equal to क्या आ जा रहा है, थ्री आ जा रहा है ना। देखो तुमने टू पॉइंट नाइन बार लिया था, वो थ्री है एक्चुअली में, तो ये तो एक्चुअली में क्या है, थ्री है, तो Greatest Integer थ्री क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। अच्छा और कुछ देख लेते हैं। ओके, अगर मेरे पास greatest integer of x equal to five लिखा हुआ है, मतलब क्या क्या एक्स मेरा क्या क्या हो सकता है, आप चेक करो, ये फाइव है, ये मेरा सिक्स है और ये मेरा फोर है। तो फाइव से ज्यादा greatest integer of x equal to five है, यानी एक्स अगर तुम्हारा फाइव हो जाए तो फाइव होगा, लेकिन सिक्स से सिक्स हो जाए तो Greatest Integer ऑफ सिक्स क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, लेकिन उससे जस्ट पहले कुछ भी नंबर होगा, उससे जस्ट पहले कुछ भी नंबर होगा तो उसका Greatest Integer क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। मतलब और फाइव से अगर छोटा कुछ भी लिए तो उसका Greatest Integer कहाँ चला जाएगा, फोर चला जाएगा। मतलब एक्स कहाँ से कहाँ के बीच में हो सकता है, एक्स तुम्हारा ग्रेटर देन इक्वल्स टू फाइव हो सकता है, लेकिन लेसर देन सिक्स होना पड़ेगा। चेक कर लो, इसके बीच में ही होना पड़ेगा ना, है कि नहीं। लेकिन सिक्स कभी नहीं हो सकता, क्योंकि सिक्स अगर हो गया तो उसका Greatest Integer तो सिक्स हो जाएगा। इसीलिए एक्स अगर greatest integer of x equal to five लिखा है, मतलब एक्स क्या हो सकता है, फाइव या सिक्स, फाइव या फिर सिक्स से छोटा, ठीक है, उसके बीच में एक्स बिलोंग्स टू फाइव, इसको ऐसा भी लिख सकते हैं x belongs to close bracket, यहाँ फाइव टू सिक्स पे ओपन। यानी इसको अगर हम जनरलाइज करें तो greatest integer of x equal to अगर मेरा एन लिखा हुआ है, मतलब एक्स क्या हो सकता है, x greater than equals to n हो सकता है या फिर lesser than n plus one, ऐसे होगा, ठीक है, ऐसे जनरलाइज करेंगे। अगर Greatest Integer पे x equal, x equal to n लिखा है, मतलब एक्स क्या हो सकता है इसे। अच्छा ये सब तुमको क्या रटना है? नहीं, बिल्कुल नहीं, तुमको समझना है क्या होता है। Greatest Integer क्या करता है, जस्ट उससे पहले वाला इंटीजर, और कुछ नहीं जानना है तुमको, बाकी अपने अंडरस्टैंडिंग से सब करना है क्वेश्चन, ठीक है। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ Greatest Integer ऑफ एक्स और अगर एक्स बिलोंग्स टू इंटीजर हो जाए, इंटीजर हो जाए तो ये क्या हो जाएगा, तो एक्स हो जाएगा ना, क्योंकि ये इंटीजर हो गया, ठीक है। अगर इंटीजर नहीं हुआ तो ऐसे कुछ हो जाएगा। अगर एक Greatest Integer ऑफ एन लिखा हुआ है तो मतलब क्या, एन से बड़ा या एन प्लस वन से छोटा, उसके बीच में, ठीक है। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है greatest integer of x equals to, अगर मान लो लिखा हुआ है greatest integer of x equals to minus of देखो माइनस ऑफ पाई स्क्वायर लिखा हुआ है, तो पाई स्क्वायर का वैल्यू कितना होता है, nine point, nine point eight के आसपास होता है, ठीक है। तो माइनस में तो ये कितना चला जाएगा, तो माइनस टेन चला गया, ठीक है। मतलब एक्स क्या हो सकता है, अब देखो माइनस टेन, ये रहा माइनस टेन, ये रहा माइनस नाइन, ये रहा माइनस इलेवन, मतलब ग्रेटेस्ट इंटीजर तुमको माइनस टेन चाहिए, मतलब नंबर्स कहाँ होना चाहिए, इसके बीच में होना चाहिए। मतलब एक्स बिलोंग्स टू क्या होना चाहिए, माइनस टेन से लेकर माइनस नाइन के बीच में, नाइन माइनस नाइन पे ओपन होगा और माइनस टेन पे क्लोज होगा। क्लोज मतलब इंक्लूड किया हुआ है माइनस टेन और ओपन मतलब माइनस टेन नाइन, नाइन को नहीं लेना है, इस तरह से। ओके, मेरे पास अगर कहीं लिखा हुआ है greatest integer of x greater than minus two less than four, यानी ये अगर माइनस टू है और ये अगर फोर है तो ग्रेटेस्ट इंटीजर इसके बीच में होना चाहिए। सबसे पहला बात, तुम्हारा एक्स क्या क्या हो सकता है, एक्स अगर तुम देखो ये तो तुम्हारा माइनस टू से ग्रेटेस्ट इंटीजर जाना होना चाहिए, मतलब अगर तुम कुछ भी, ये तुम्हारा माइनस वन है और ये मान लो थ्री है, ठीक है, अगर माइनस वन से माइनस टू के बीच में कुछ भी ले रहे हो तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कहाँ चला जाएगा, मतलब माइनस टू चला जाएगा। यानी माइनस वन से लेफ्ट में तो तुम जा नहीं सकते ना, क्योंकि इक्वल का साइन नहीं है यहाँ पर माइनस टू पे। अगर माइनस वन से तुम लेफ्ट में थोड़ा सा भी गए तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कहाँ चला जाएगा, माइनस टू, लेकिन माइनस टू तो इंक्लूड नहीं करना है, इसीलिए एक्स तुम्हारा क्या होना चाहिए, माइनस वन से ज्यादा या उसके बराबर होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर greatest integer of x less than four बोल रहा है, मतलब फोर से तुमको जस्ट लेफ्ट में अगर मान लो कुछ भी ले रहे हो तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कहाँ चला जाएगा, थ्री चला जाएगा, तो वो तो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाएगा, यानी एक्स लेस देन फोर, ये कुछ इस तरह से, ठीक है। इस तरह से बेसिक सोच सोच करना है तुमको एक्स माइनस वन से फोर के बीच में। आते हैं कुछ करते हैं क्वेश्चन। ओके, अपने पास कुछ क्वेश्चन है जिसमें greatest integer of two x plus one greater than three less than six, greatest integer of two x plus one greater than three less than six, less than equal to six, यहाँ greater than equal to three less than six, यहाँ greater than equals to three and less than equals to six. सब में सब में थोड़ा थोड़ा इनइक्वालिटी का वेरिएशंस लाए हैं। तो इसका मतलब तो पहले देखते हैं, greatest integer of two x greater than three less than six, इसका मतलब क्या है, ये थ्री है, उसके बाद फोर होता है, उसके बाद फाइव है, उसके बाद सिक्स है, ठीक है। तो ग्रेटर तो टू एक्स प्लस वन मेरा अगर हम चेक करें two x plus one, four के लेफ्ट में अगर कुछ भी हुआ तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर तो थ्री हो जाएगा, थ्री लेना नहीं है हमको, यानी this should be greater than equal to four, क्योंकि फोर के अगर लेफ्ट में थोड़ा सा भी हुआ तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर थ्री हो जाएगा, तो वो लेना नहीं है हमको, तो जस्ट फोर से स्टार्ट होगा। एंड उसके बाद देखो अगर लेस देन सिक्स बोला है, मतलब सिक्स के बाद में अगर जाएंगे कुछ भी तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर लेंगे तो वो तो सिक्स हो जाएगा, तो सिक्स तो हमको लेना नहीं है, यानी सिक्स के अगर लेफ्ट में कुछ भी लेंगे तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर फाइव हो जाएगा, यानी सिक्स के पीछे रहना है, तो लेस देन सिक्स। यहाँ से अगर सॉल्व किए तो माइनस वन कर लो तो two x less than five greater than equal to three, तो x less than equal to five by two and greater than equals to three by two. यहाँ से अपना सॉल्यूशन आ गया, ठीक है। उसी तरह अब इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो इस बार ग्रेटर देन थ्री बोला है, less than equal to six, तो ये तो थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, इस बार बोल रहा है इक्वलिटी, पहले देख लो इसको देख लो, तो ग्रेटर देन थ्री बोल रहा है तो टू एक्स प्लस वन हमको लिखना है, तो ग्रेटर देन थ्री बोल रहा है मतलब फोर के लेफ्ट में जाएंगे ग्रेटर देन तो थ्री हो जाएगा, यानी लेफ्ट में नहीं जा सकते, राइट में रहना पड़ेगा, मतलब greater than equal to four, equal to क्यों लगा है क्योंकि इक्वल टू फोर हो जाएगा तो कंडीशन सेटिस्फाई कर जाएगा, थ्री फोर तो थ्री से बड़ा है, ठीक है। एंड इस बार देखो अगर सिक्स के, सिक्स के, अगर सेवन के लेफ्ट में रहते हैं तो उसका Greatest Integer तो सिक्स हो जाएगा। इस बार हम सिक्स को ले सकते हैं क्योंकि इक्वल का साइन है, इसीलिए लेस देन सेवन होना पड़ेगा। सेवन क्यों नहीं लेंगे, इक्वल का साइन क्यों नहीं होगा, क्योंकि अगर सेवन लेते हैं तो उसका ग्रेटेस्ट तो सेवन हो जाएगा, सेवन लेना नहीं है हमको, सिक्स लेना है। तो ये रहा, तो यहाँ से अगर सॉल्व कर जाएंगे तो एक्स क्या हो गया, लेस देन थ्री हो जाएगा एंड ग्रेटर देन यहाँ से three by equal to three by two हो गया। ये रहा सोल्यूशन इसके लिए। अगर हमको इसको सॉल्व करना है तो इस बार greater than equal to three हो गया, मतलब थ्री के, अ, फोर के लेफ्ट में भी जाएंगे तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर थ्री हो जाएगा, यानी इस बार थ्री को ले सकते हैं, इसीलिए two x plus one greater than equal to three हो गया इस बार। एंड लेस देन सिक्स रहना है, मतलब सिक्स के पीछे ही रहना पड़ेगा, जिससे उसका इनइक्वलिटी होल्ड करे, तो लेस देन सिक्स रहे, क्योंकि सिक्स के राइट में जाएंगे तो ग्रेटेस्ट इंटीजर तो सिक्स हो जाएगा, वो तो लेना नहीं है। तो यहाँ से अगर एक्स निकालें तो क्या हो जा रहा है, five by two and greater than equals to one हो गया। ये रहा सोल्यूशन अपना। अब इसमें देखते हैं इक्वल टू थ्री हो गया, less than equal to three मतलब थ्री से लेकर two x plus one greater than equal to three हो सकता है, क्योंकि थ्री के राइट में कुछ भी लेंगे, थ्री पॉइंट टू लेते हैं तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर थ्री हो जा रहा है, तो बिल्कुल सही सही है। अगर मेरे पास सिक्स पॉइंट फाइव भी लेते हैं तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर सिक्स हो जाएगा, तो वो भी चलेगा, मतलब लेस देन सेवन रहना पड़ेगा, सेवन के पीछे रहना पड़ेगा। तो यहाँ से एक्स मेरा क्या आ गया, less than three and greater than यहाँ से वन आ, ग्रेटर देन इक्वल टू वन, ये रहा कुछ, ठीक है। अब आते हैं, अब देखते हैं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स। ओके, अब आते हैं फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन पे। इसका, अ, लिखने का तरीका है y equals to fractional part of x। इसको रीड करते हैं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x, इसका सिंबल है करली ब्रैकेट। अगर मेरे पास कहीं पे भी लिखा हुआ है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ 4.2, तो इसमें फ्रैक्शन कितना आ जा रहा है, 0.2, ठीक है। अगर मेरे पास कहीं पे कोई लिखा हुआ है 4 का फ्रैक्शनल पार्ट बताओ, तो 4 तो एक खुद इंटीजर है, इसमें फ्रैक्शन कुछ है नहीं, इसका फ्रैक्शन हो गया 0। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ 5 बताओ, तो इसका भी फ्रैक्शन क्या हो गया, 0, क्योंकि ये तो इंटीजर है। एक्चुअली में क्या होता है ना, देखो पॉइंट, पॉइंट के बाद जो भी है ना वो तुम्हारा ये है, लेकिन हमेशा नहीं। तुम एक्चुअली में क्या होता है ये देखो, अगर मेरे पास ये मान लो तुम्हारा 4 है और ये है मेरा मान लो 5, ठीक है। अगर हमने तुमको ले लिया 4.6, तो 4.6 का अगर Greatest Integer निकाल रहे हैं तो ये तो ये आ जाएगा। अगर इसको हम x बोलते हैं तो ये क्या हो गया, Greatest Integer of x। 4.6 का Greatest Integer क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ तक आने के लिए कुछ लूज किया है कि नहीं, तो उसी को बोल देते हैं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, ठीक है। अगर हमको मतलब कितना लूज किया वहां से इंटीजर जाने के लिए, वही फ्रैक्शनल पार्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये अगर मान लो 5 चला जाता है तो 5 से तो खुद एक इंटीजर हो गया ना, 5 खुद इंटीजर है, तो ये तो पीछे आएगा नहीं, तो यहाँ पर फ्रैक्शनल पार्ट कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा। अगर 5 के लेफ्ट में थोड़ा सा भी रहा तो वो उसका अगर Greatest Integer लेते हैं तो वो तो 4 पे आ जाएगा। तो पूरा फ्रैक्शन में क्या हो रहा है ना, देखो सही से हम लोग लिखते हैं कि Greatest Integer of x plus part of x equal to x. देखो हमने 4.6 लिया, उसका Greatest Integer तो 4 हो गया, तो वो कितना लूज किया, 0.6 लूज किया, तो वो 0.6 ही तो अपना फ्रैक्शनल पार्ट है, है कि नहीं। तो यहाँ से अगर Greatest Integer of x plus fractional part कर दें तो मेरा एक्स आ जाएगा, तो वही एक कंडीशन है हमारे पास यहाँ है, ठीक है। अगर मेरा मान लो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ 5 बोल दिया तो, तो 0 हो गया, 4 बोल दिया तो 0 हो गया। लेकिन अगर हम तुमसे बोलते हैं 4.99 का फ्रैक्शनल पार्ट बताओ तो ये कितना हो जाएगा, 0.99, ठीक है, अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है फोर प्लस का फ्रैक्शनल पार्ट बताओ, फोर से जस्ट राइट में, तो ये क्या हो गया जीरो प्लस, मतलब इसको जीरो बोल देना, ठीक है, जीरो बोल देना, फोर प्लस जस्ट, ठीक है, जीरो प्लस ही बोलो ना, क्या दिक्कत है, ठीक है। अगर मेरे पास लिखा है फोर माइनस का फ्रैक्शनल पार्ट बताओ, फोर माइनस का फ्रैक्शनल पार्ट क्या हो जाएगा, फोर से जस्ट लेफ्ट में, मतलब क्या पॉइंट नाइन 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 करके, ठीक है, मतलब फोर से, मतलब क्या वन माइनस इसको बोल सकते हैं, वन से जस्ट लेफ्ट में, वन है क्या नहीं, वन से जस्ट लेफ्ट में, ठीक है। अच्छा, अगर कहीं पे मेरा लिखा है कि fractional part of minus of one point two बताओ क्या होगा, तो यहाँ से देखो ना फ्रैक्शनल पार्ट को तुम क्या लिख सकते हो, fractional part of x equals to x minus of greatest integer of x, है ना। तो यहाँ से इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्स क्या है माइनस ऑफ वन पॉइंट टू और माइनस में ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ दिस, तो माइनस में greatest integer of minus one point two, तो यहाँ से क्या हो जा रहा है minus one point two plus two this equals to minus minus plus हो गया, तो plus two minus one by two का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है माइनस टू, ये प्लस टू हो गया और यहाँ से क्या आ गया पॉइंट एट, ठीक है। इतना मैथमेटिक्स करने का जरूरत नहीं है, तुम बस ऐसे सोचना कि माइनस वन पॉइंट टू है, माइनस ये मेरा माइनस वन पॉइंट टू है, इससे पहले तो माइनस वन है, इसके बाद में माइनस टू है, तो इसका अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर लेंगे तो ये तो यहाँ आ जाएगा, माइनस टू पे आ जाएगा, तो कितना लूज किया पॉइंट एट लूज किया, तो पॉजिटिव में तुम आंसर रिपोर्ट कर दोगे, हमेशा हमेशा पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम बोल सकते हैं ना, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स तुम्हारा क्या हो सकता है, sorry fractional part of x तुम्हारा greater than equal to zero हो सकता है, बट लेस देन वन होगा, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं। देखो जीरो कब हो जाएगा, जब इंटीजर हो जाए तो जीरो हो जाएगा, लेकिन एक इंटीजर से अगले इंटीजर चला जाएगा, एक इंटीजर से अगले इंटीजर चला जा रहा है तो वन का इंटरवल आ रहा है ना, लेकिन वन तो लेना नहीं है क्योंकि फोर से अगर फाइव चला गया तो फाइव पे फ्रैक्शनल पार्ट तो जीरो हो जाएगा, फाइव के जस्ट लेफ्ट में रहना पड़ेगा, मतलब वन से कुछ छोटा, इसीलिए लेस देन वन, ठीक है। अब आते हैं कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं, और पहले देख लो ना, अगर मान लो मेरे पास लिखा है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ ई बताओ कितना होगा, तो ई का ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना होता है टू होता है, तो ई माइनस अगर टू कर दें तो फ्रैक्शनल पार्ट आ जाएगा, है कि नहीं। ई का वैल्यू कितना होता है two point seven one, two point seven one ऐसे करके तो यहाँ से आ जाएगा। अगर मेरे पास लिखा है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ पाई बताओ क्या होगा, तो पाई को कैसे लिखेंगे, तो पाई माइनस ऑफ थ्री कर देंगे। अगर मेरे पास लिखा है fractional part of minus pi बताओ, तो इसको कैसे लिखेंगे, अभी लिखे ना तुम्हारा x minus greatest integer of x, तो x क्या है तुम्हारा माइनस पाई, और इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना हो जाएगा माइनस फोर, तो माइनस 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 फोर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा फोर माइनस पाई, अगली बार से ऐसे लिखना, ठीक है, अगली बार से डायरेक्ट लिखना फोर माइनस पाई, ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव में कुछ रिजल्ट आना है, ठीक है। अगर मेरे पास कहीं पे बस इतना रखते हैं और आगे आते हैं। ओके, अब कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं Greatest Integer Function और Fractional Part Function का। तो सबसे पहले ग्रेटेस्ट इंटीजर का देख लेते हैं। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा है ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, इसका मतलब क्या ये less than equal to x हो सकता है। एक्स अगर इंटीजर हो जाए तो उसके बराबर हो जाएगा, लेकिन अगर इंटीजर से जस्ट लेफ्ट में चला गया तो कहाँ चला जाएगा, माइनस वन तक चला जाएगा, but greater than x minus one. ये कैसा है तुम अगर चेक कर लो, तुम्हारे पास अगर मान लो कि seven point seven point nine eight हम लेते हैं तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना हो गया, सेवन हो गया, ठीक है।
अगर हमारा ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 8 होगा तो ये क्या हो गया 8, मतलब एक्स के बराबर हो गया ना, तो इक्वल तो हो सकता है लेकिन उससे छोटा होगा ना, बट ये, ये तुम्हारा क्या रहा है ग्रेटर देन 6.98, इक्वल का साइन तो नहीं हो रहा है ना, ग्रेटर का साइन हो रहा है, इसीलिए ग्रेटर का साइन माइनस वन करने पे, इसमें अगर माइनस वन कर दो, इसमें अगर माइनस वन कर दो तो ये 7 तो उससे ज्यादा है ना, इसीलिए ग्रेटर का साइन रहा, ठीक है। ये तो पहला प्रॉपर्टीज हो गया, पहला प्रॉपर्टीज। अच्छा दूसरा एक और चीज देख लो, अगर मेरे पास कहीं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स लिखा है, इसका तो अभी बोले हम, तो ये greater than equal to 0 होगा और लेसर देन 1 होगा, क्योंकि क्या होता है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, इसको क्या लिखते हैं, अभी यहाँ लिखे थे ना greatest integer of x plus fractional part of x equal to x, तो यहाँ से लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, x equals to I plus F, I क्या है इंटीजर, एफ क्या है फ्रैक्शन, किसी चीज का इंटीजर प्लस फ्रैक्शन ही तो एक्स देता है ना। म-, मेरे पास लिखा है 2.2, तो इंटीजर क्या है 2, फ्रैक्शनल पार्ट क्या है 0.2, तो ये 2.2 ही तो मेरा एक्स दिया ना। तो उसी तरह इसको हम फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स को क्या लिख सकते हैं, x minus of greatest integer of x, है कि नहीं। तो ये मैक्सिमम कितना हो सकता है, मैक्स, मैक्सी, सॉरी मिनिमम कितना हो सकता है, 0 हो सकता है, दोनों अगर इंटीजर हो जाए तो, ठीक है। और, और मैक्सिमम कितना हो सकता है, 1 से छोटा ही होगा, 1 के बराबर तो कभी होगा नहीं, क्योंकि इंटीजर हो जाने पे कितना हो जा रहा है, 0 हो जा रहा है, ठीक है। आगे आते हैं, कुछ और चीज देख लेते हैं। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है थर्ड नंबर देख लो, अगर मेरे पास greatest integer of x plus a लिखा हुआ है और उसमें ए बिलोंग्स टू इंटीजर हो जाए, ठीक है, तो इसको हम लोग डायरेक्ट लिख देंगे greatest integer of x plus a, क्योंकि ये तो इंटीजर, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर का साइन, ये जो बॉक्स है उसको ग्रेटेस्ट इंटीजर रीड करते हैं। इसका काम क्या है, किसी भी चीज को इंटीजर कन्वर्ट करना, कुछ भी है उसको इंटीजर, जस्ट पहले वाला इंटीजर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है 2.7 प्लस 10 मान लो, तो इसको, ये तो 10 तो ऑलरेडी इंटीजर है ना, तो इसको तो ऐसे भी लिख सकते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 2.7 प्लस 10, तो यहाँ से रिजल्ट क्या आ रहा है 12, है कि नहीं। ऐसे भी चेक कर लो तो 12.7 का ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना आ रहा है, 12 आ रहा है। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा है 2.7 माइनस 10, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना ग्रेटेस्ट इंटीजर है 2.7 माइनस ऑफ 10, तो यहाँ से क्या आ जा रहा है, तो माइनस एट आ जा रहा है, ठीक है। तुम ऐसे भी चेक कर लो ये क्या आ जा रहा है, ये सेवन माइनस में सेवन पॉइंट थ्री, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना होता है, माइनस एट होता है, सेम ही आ रहा है। तो इस तरह से हम लोग कर लेंगे प्लस माइनस करके, इंटीजर है तो उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। और एक, एक और चीज देख लो, अगर कहीं भी मेरे पास लिखा हुआ है greatest integer of a into x, ठीक है, अब ए कुछ भी हो तुम इसको ऐसे कभी नहीं लिखोगे, ए बाहर नहीं लोगे क्योंकि वो तो मल्टीप्लाई में है, ठीक है। तो ऐसे करके ए बाहर मत लेना, अगर इंटीजर है तो इससे फर्क नहीं पड़ता, ऐसे नहीं लिखना है बिल्कुल भी, ठीक है, ऐसे नहीं लिखना है, ये not equal होता है क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है, मल्टीप्लाई होकर डिफरेंट हो सकता है, इंटीजर हो सकता है, ठीक है, ऐसे कभी नहीं करना। अगर प्लस माइनस में है तो बाहर ले लेना, ठीक है। ओके, अगर कहीं पे मेरा लिखा हुआ है greatest integer of minus x, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं। सबसे पहली बात, अगर मेरा एक्स बिलोंग्स टू इंटीजर हो जाए तो इंटीजर हो जाने से तो डायरेक्ट वही हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा माइनस एक्स हो जाएगा जस्ट, ठीक है, इंटीजर हो जाने पर। बट अगर x not belongs to integer, अगर एक्स इंटीजर नहीं हुआ तो इसको लिखने का तरीका है ना minus one minus of greatest integer of x. इसको चेक, ये कोई फॉर्मूला नहीं है, तुम ऐसे ही सोच सकते हो, ठीक है, ये बस हम ऐसे ही लिख रहे हैं समझने के लिए कि तुम्हारा सोच यहाँ तक जा सके, यहाँ तक सोच सको। जैसे कि अगर मेरे पास कहीं पे लिखा है greatest integer of minus of five point two, तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना होता है, माइनस सिक्स होता है। माइनस सिक्स कैसे आया, Minus one minus of greatest integer of five point two, ठीक है, इस बार माइनस बाहर आ गया यहाँ से, ठीक है, तो ऐसे माइनस वन करना है तुमको, तो यहाँ से क्या जा रहा है, माइनस सिक्स आ रहा है ना, बिल्कुल वैसे ही तुमको सोच सोच के करना है, सब कोई फॉर्मूला नहीं है, बस ऐसे ही तरीका है करने का। अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है greatest integer of x plus greatest integer of minus x, तो ये क्या क्या हो सकता है, दो केस हो सकता है। अगर मेरा एक्स बिलोंग्स टू इंटीजर हो जाए तो ये भी एक्स और माइनस एक्स, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर x not belongs to integer हो जाए, not belongs to integer हो जाए, ये नॉट का साइन है, काट दिए इसको, बिलोंग्स टू का, not belongs to integer हो जाए, तो ये इस बार तो ये तो एक्स ही रहा, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, ये तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स रहा, लेकिन ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, लेकिन ये क्या हो जाएगा, minus of one minus greatest integer of x, ये तो ये कट गया, मतलब क्या माइनस वन आ रहा है, ठीक है। अच्छा, अगर मेरे पास कहीं पे लिखा हुआ है कि जैसे देख लो मेरे पास कहीं पे लिखा है, फ्रैक्शनल पार्ट को ले लेते हैं, अगर मेरे पास यह है fractional part of x plus fractional part of minus x, देखो फ्रैक्शनल पार्ट कभी नेगेटिव नहीं होता है, फ्रैक्शनल पार्ट हमेशा जीरो से लेके वन के बीच में होता है, ठीक है। ये फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स है, ये हमेशा greater than equal to zero, lesser than one, ठीक है। तुम चेक करो, अगर मेरे पास लिखा है ये है जीरो और ये है वन, ये है वन, ठीक है, तो zero point zero zero one का भी फ्रैक्शनल पार्ट कितना होगा, ये तो zero point zero zero one होगा। अगर मेरे पास है जीरो पॉइंट फाइव का फ्रैक्शनल पार्ट कितना होगा, जीरो पॉइंट फाइव होगा, ठीक है। वन माइनस का फ्रैक्शनल पार्ट कितना होगा, इसका क्या होता है, वन माइनस हो जाएगा, वन से जस्ट छोटा, वन के बराबर नहीं होगा। वन प्लस अगर है, इसका फ्रैक्शनल पार्ट कितना हो गया, इसका फ्रैक्शनल पार्ट हो गया जीरो प्लस, क्योंकि वन से जस्ट राइट में है, ठीक है। अच्छा, तो ये मेरा, इसको अगर हम लिखें तो क्या लिखेंगे हम, अगर मेरा एक्स इंटीजर हो जाए, एक्स बिलोंग्स टू इंटीजर हो जाए, तो ये क्या हो जाएगा, देखो ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, फाइनली जीरो हो गया, ठीक है। अगर मेरा x not belongs to integer हो जाए, x not belong to integer हो जाए, इसका वैल्यू वन हो जाता है, हम तुमको दिखाते हैं कैसे, ठीक है। अगर मेरे पास है, देखो अगर मेरे पास है मान लो फोर पॉइंट टू, ठीक है, अभी फोर पॉइंट टू और एक है मेरे पास माइनस फोर पॉइंट टू, इसे दे लो ना, तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ फोर पॉइंट टू कितना हो रहा है, पॉइंट टू, और fractional part of minus four point two क्या हो रहा है, तो माइनस ये कितना चला जाएगा, ये चला जाएगा तुम्हारा पॉइंट एट। क्यों, क्योंकि अगर greatest integer of minus four point two जाए, ये तो माइनस फाइव होता है, तो माइनस फोर पॉइंट टू से माइनस फाइव जाने के लिए कितना लूज किया था, पॉइंट एट, ठीक है। इस तरह से हम लोग करेंगे तो पॉइंट एट, अगर इस दोनों को ऐड कर दें तो कितना वन हो जा रहा है ना, क्योंकि एक प्लस में है एक माइनस में है, पूरा एक इंटीजर कवर कर रहा है ये दोनों मिला के, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जा रहा है, ये मेरा वन हो जा रहा है। अगली बार से बस ऐसे सोचना, ठीक है। कोई एक एग्जाम्पल ले लेना और उसके हिसाब से तुम चेक कर लेना क्या हो रहा है, ठीक है। अभी कुछ और एक क्वेश्चन देख लेते हैं ना। अगर मान लो मेरे पास लिखा हुआ है, ओके, अपने पास एक क्वेश्चन है greatest integer of x plus greatest integer of minus x equal to x square minus three x minus one. इसको कैसे सॉल्व करते हैं, तो इसको दो केस लेके सॉल्व करेंगे, जब इंटीजर होगा तब और जब इंटीजर नहीं होगा तब, क्योंकि इसका वैल्यू दो होता है ना, अभी तो निकाले एक बार, जब इंटीजर होता है तो जीरो होता है, जब इंटीजर नहीं होता है तो माइनस वन होता है, ठीक है, तो उसी तरह इसको करेंगे, जब x belongs to मेरा इंटीजर हो जाए तो ये वैल्यू क्या हो गया, जीरो हो गया, तो जीरो इक्वल्स टू, चेक करो ना इंटीजर पे ये भी, ये भी इंटीजर रहा, ये भी इंटीजर रहा, तो प्लस माइनस कट गया, ठीक है, ये क्या हो गया x square minus three x minus one, इसको फैक्टराइज कर दें तो क्या हो जा रहा है एक्स माइनस, इसको फैक्टराइज करेंगे तो इसमें तो सीधा आचार्य वाला फॉर्मूला लगाते हैं कि फैक्टराइज थोड़ा मुश्किल हो रहा है, तो क्या हो जाएगा minus b plus minus under root b square minus three है, तो माइनस बी तो प्लस थ्री हो गया, plus minus under root of b square मतलब nine minus four a c करेंगे तो प्लस फोर हो गया बाई टू इंटू वन, ठीक है, तो यहाँ से क्या आ जा रहा है मेरा three plus minus plus minus क्या हो जा रहा है under root thirteen by two, ठीक है, ये हो गया। लेकिन एक चीज देख लो, यहाँ पर हमने क्या अज्यूम किया था, x belongs to integer, लेकिन ये मेरा इंटीजर है क्या, नहीं, प्लस माइनस रूट थर्टीन हो रहा है ना, ये कुछ फ्रैक्शन में आ रहा है, तो ये तो नहीं होगा, क्यों, क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये दोनों कॉमन नहीं हो रहा है, इंटीजर होना चाहिए था, इंटीजर नहीं हुआ, मतलब यहाँ से x belongs to five, ये दोनों रिजेक्टेड हो जाएगा, यहाँ लिख दो रिजेक्टेड, इसको तो ले नहीं सकते ना क्योंकि इंटीजर चाहिए था हमको। अगली बार ले लेते हैं जब x not belongs to integer, जब इंटीजर नहीं होगा तब, तो इसका वैल्यू कैसा हो जाता है, माइनस वन हो जाता है, क्योंकि चेक करो ना, ये अगर मान लो फोर है, सॉरी फोर पॉइंट टू है, तो इसका ग्रेडियंट फोर हो गया, अगर ये माइनस फोर पॉइंट टू है तो इसका ग्रेडियंट माइनस फाइव हो गया, मतलब क्या माइनस वन दे रहा है, ये minus one equals to x square minus three x minus one, यहाँ से x square minus three x equal to zero, तो x equal to zero comma three आ गया, ठीक है। अभी हम क्या बोले थे, x not equals to integer होना चाहिए, लेकिन इस बार क्या हो रहा है, इंटीजर आ रहा है, मतलब इसको भी तुमको रिजेक्ट करना पड़ेगा, तो रिजेक्टेड मतलब क्या x belongs to five, कोई सोल्यूशन नहीं, नो सोल्यूशन, ठीक है। एक बार इंटीजर लेके किए तो वहां से फ्रैक्शन आ गया तो उसको भी नेग्लेक्ट कर दिए, जब अगली बार not integer था उसको सॉल्व किया तो यहाँ से इंटीजर आ गया तो इसको भी नेग्लेक्ट कर दिए, हमारा कुछ होगा ही नहीं यहाँ से सोल्यूशन। अच्छा एक और चीज हम यहाँ तुमको देखना भूल गए, अगर मान लो मेरा है fractional part of minus x, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, अगर मेरा एक्स इंटीजर हो जाए तो ये तो वैल्यू जीरो हो गया, और अगर x not belongs to integer हो जाए, not belongs to integer हो जाए तो ये वैल्यू क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तुम्हारा one minus of greatest fractional part of x, one minus of fractional part of x, क्योंकि अगर चेक कर लो तुम्हारा माइनस ऑफ वन पॉइंट टू है, इसका फ्रैक्शनल पार्ट कितना होता है, पॉइंट एट होता है, तो ये पॉइंट एट कैसे आएगा, one minus fractional part of one point two, तो यहाँ से पॉइंट एट आ रहा है ना। तो कुछ काम की बात जो हमें जाननी है, अगर कहीं पे लिखा है greatest integer of minus x और fractional part of minus x, अगर अपना x belongs to integer हो जाए, x belongs to integer हो जाए और x does not belongs to integer हो, तब x belongs to जब इंटीजर हो जाए तो ये तो माइनस एक्स हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, इंटीजर होने पे ये तो जीरो हो जाएगा, लेकिन x does not belong to integer हो तो ये क्या हो जाएगा, minus one minus of greatest integer of x, और ये क्या हो जाएगा, one minus fractional part of x. इस बार माइनस बाहर आ गया, यहाँ से भी माइनस बाहर आ गया, ठीक है। कोई भी एग्जाम्पल लेके तुम चेक कर सकते हो इसको, ठीक है। अच्छा अब आते हैं कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं।
तो अपने पास एक क्वेश्चन दिया है, if y equals to two into greatest integer of x plus five equals to three into greatest integer of x minus four, then find at x and y। X और वाई निकालना है, इसको सॉल्व करेंगे। पहले करते हैं कि इसको एक बार ले लेते हैं और अगली बार इसको लेके सॉल्व कर जाएंगे। तो y equals to two into greatest integer of x plus five. अब पहली बात देखो, टू इसके अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। अंदर से ना मल्टीप्लाई कर सकते हैं ना कॉमन ले सकते हैं। पहले इसको सॉल्व करना पड़ेगा, बाद में इसके साथ काम करना पड़ेगा, ठीक है। और देखो इसके अंदर में तो ये इंटीजर है, इसे यानी इस इंटीजर को बाहर ले सकते हैं। इसको हम लिख सकते हैं two into greatest integer of x plus ten, क्योंकि इंटीजर है बाहर आ गया, इसका काम क्या है इंटीजर में कन्वर्ट करना, तो ये ऐसा हो गया। अब एक बार इसको लेके सॉल्व कर लेते हैं, two into greatest integer of x plus five equals to three into greatest integer of x minus four. तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो हो गया two into greatest integer of x plus ten equals to three into greatest integer of x minus twelve. तो यहाँ से इसको इधर ले लेंगे तो greatest integer of x equals to हो गया कितना, ट्वेंटी टू। तो यानी एक्स क्या हो सकता है, x greater than equals to greater than equals to twenty two हो सकता है and lesser than twenty three होना पड़ेगा ना। अगर ट्वेंटी थ्री हो जाएगा तो ग्रेटेस्ट इंटीजर तो ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, यानी ट्वेंटी थ्री से छोटा बट ट्वेंटी टू से बड़ा या उसके इक्वल हो सकता है, मतलब एक्स ये हो सकता है, ठीक है। अब हम ऐसा करते हैं वाई निकाल लेते हैं, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, ठीक है, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स कितना है, ट्वेंटी टू है, एक्स यहाँ डाल दो तो यहाँ से वाई कितना आ जाएगा, ट्वेंटी टू यहाँ डालेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर्टी फोर प्लस टेन यानी फिफ्टी फोर। ये रहा अपना वाई आ गया और एक्स ये आ गया, ठीक है। आगे आते हैं, कुछ क्वेश्चंस करते हैं। अपने पास एक नया क्वेश्चन है, two into greatest integer of x plus three x equal to four minus five fractional part of x. इस टाइप के क्वेश्चन को करने का जहां भी तुम्हारा ग्रेटेस्ट इंटीजर, Fractional Part और वो एक्स तीनों आ जाए, इस टाइप के क्वेश्चन को करने का एक डिफरेंट तरीका होता है। जैसे यहाँ पर लिखा जाता है ना, x equals to greatest integer of x plus fractional part of x, तो इसको हम लोग इंटीजर को आई बोल दे रहे हैं और प्लस इसको एफ बोल देना है Fractional Part को, ठीक है। इस तरह से अब इसको रिप्लेस करके इस तरह से करेंगे। ऐसे क्वेश्चन को हमेशा ऐसे ही करना है। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे, टू और ये हो गया ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, तो two i plus three into i plus f, हमने ये एज्यूम कर दिया ग्रेटेस्ट इंटीजर को आई, Fractional Part को एफ, तो वहां से this equals to four minus ये फाइव इंटू एफ हो गया, ठीक है। इसलिए कर रहे हैं ना क्योंकि एफ का वैल्यू पता होता है हमको, एफ का वैल्यू क्या हो सकता है, जीरो से लेकर वन के बीच में होता है, तो वहां से हम लोग थोड़ा इनइक्वालिटी लगा के इजीली सॉल्व कर जाएंगे। देखो दिखाते हैं कैसे। तो यहाँ से अब क्या हो जाएगा, three i plus two i क्या हो गया, और देखर फाइव आई फाइव आई और यहाँ से प्लस थ्री एफ, तो ये हो गया five i minus four equals to minus eight f. तो यहाँ से एट एफ इक्वल टू लिख लेते हैं ना, एट एफ इक्वल्स टू हो गया तुम्हारा फोर माइनस फाइव आई, ठीक है। अब देखो एट एफ, एफ क्या है, जीरो से लेकर वन के बीच में, तो एट एफ कहाँ से कहाँ चला जाएगा, एट एफ जो है वो कहाँ से कहाँ चला जाएगा, जीरो से लेकर एट के बीच में हो जाएगा, ठीक है। तो उसी तरह यहाँ से ये जीरो से लेकर एट के बीच में चला गया, ये जीरो से लेकर एट के बीच में चला गया। अब इसको लेकर हम सॉल्व कर जाते हैं, देखो कैसे, तो इसको लिखेंगे हम फोर माइनस फाइव आई, ये क्या जीरो से बड़ा होना चाहिए, greater than zero, greater than equal to zero, and क्या होगा four minus five I minus five I lesser than eight हो, ये तो यहाँ तो एट के पास ओपन है क्योंकि यहाँ ओपन है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा लेसर देन एट हो जाएगा। अब इस दोनों को सॉल्व कर जाओ, जो कॉमन आंसर है तो तुम्हारा वही आंसर होगा। तो यहाँ से क्या आ जा रहा है five I lesser than equal to four, यानी I less than equal to four by five, ठीक है। अब यहाँ से क्या आ जा रहा है फाइव आई ग्रेटर देन, और ये हो जा रहा है ग्रेटर देन माइनस फोर, यानी I greater than minus four by five, ये माइनस फोर बाई फाइव से फोर बाई फाइव के बीच में। और क्या बोल रहा है इंटीजर हमको चाहिए ना, क्योंकि आई का वैल्यू निकालना है, मतलब आई क्या है तुम्हारा greater than, greater than minus four by five but less than equal to four by five. अब इसके बीच में हमको इंटीजर क्या है माइनस फोर बाई फाइव, ये देखो माइनस फोर बाई फाइव और ये है तुम्हारा फोर बाई फाइव, इसके बीच में इंटीजर क्या है जीरो है ना, चेक कर लो ना, वन क्या इधर आ जाएगा, minus one left right left में चला जाएगा, इसके बीच का इंटीजर क्या है यही है इंटीजर, मतलब आई इक्वल्स टू क्या हो गया जीरो हो गया। और जब आई इक्वल टू जीरो हो गया तो एट एफ इक्वल टू क्या हो गया eight F equals to four minus five into zero यानी फोर हो गया, मतलब एफ इक्वल्स टू क्या हो गया फोर बाई एट, मतलब क्या पॉइंट फाइव हो गया ना। तो यहाँ से अपने पास आई भी निकल गया एफ भी निकल गया, तो इसी तरह एक्स इक्वल टू क्या होता है greater I plus F, I plus F, तो आई क्या है जीरो है प्लस एफ क्या है अपने पास पॉइंट फाइव, मतलब x equal to point five. यहाँ से हमने सॉल्व कर लिया आंसर, ठीक है। अपने पास अब नया क्वेश्चन है x plus three fractional part of minus x equals to two greatest integer of x, इसको सॉल्व करना है। तो देखो अब दो केस करते हैं, देखो यहाँ माइनस आ गया ना, तो ऐसा कर लेते हैं जब एक्स बिलोंग्स टू इंटीजर हो जाए तो ये वैल्यू कैसा हो जाएगा जीरो हो जाएगा, और x does not belong to integer हो जाए तो ये वैल्यू कैसा होता है one minus fractional part of x कर देते हैं, एक्स बिलोंग्स टू इंटीजर, तो यहाँ पर क्या होता है fractional part of minus x equal to zero हो जाएगा, तो उसको सॉल्व कर लो। तो x plus three into zero this equals to, और ये भी ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स को तो एक्स लिख देंगे ना क्योंकि इंटीजर है एक्स, तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स क्या हो जाएगा एक्स हो जाएगा, तो टू इंटू एक्स, तो यहाँ से एक्स इक्वल टू क्या आ जा रहा है जीरो आ जा रहा है, एक्स तो जीरो, ये जीरो क्या है तो इंटीजर है, मतलब एक्स इक्वल टू जीरो क्या है एक आंसर है, बिल्कुल सही, एक्स इंटीजर होना चाहिए था, इंटीजर आ रहा है सोल्यूशन, बिल्कुल सही है बात। अब देखो जब x does not belongs to integer हो जाए तो इस बार क्या होता है fractional part of minus x equal to one minus sorry one minus fractional part of x लिखते हैं ना, पिछले बार में देख, पिछले, पिछले अभी देख चुके हैं, पीछे अभी देख चुके हैं, fractional part of minus x equal to one minus fractional part of x, और क्या हो सकता है ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स को तो वो तो यही रहेगा, ठीक है। तो अब ऐसे इसको कन्वर्ट कर लेते हैं हम लोग थोड़ा सिंप्लीफाइड फॉर्म में, तो यहाँ से क्या हो जाएगा x plus three into one minus fractional part of x, हमने जस्ट इसको ऐसे लिख दिया one minus fractional part of x में लिख दिया, this equals to two into greatest integer of x, ठीक है। अब देखो इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं, तो और में हो जाएगा x plus three minus three fractional part of x this equals to two into greatest integer of x.
ठीक है, अब देखो यहाँ इन्वॉल्वमेंट हो गया ना, एक्स हो गया, फ्रैक्शनल पार्ट हो गया, ग्रेटेस्ट इंटीजर हो गया, तीनों हो गया। यहाँ भी इन्वॉल्वमेंट था लेकिन यहाँ एक्स के अंदर माइनस था, इसीलिए हमने ऐसे इंटीजर पहले कर लिया और अलग इंटीजर कर लिया, वहाँ माइनस नहीं था इसलिए इससे पहले वाला क्वेश्चन में, इसलिए उसको उस तरह से किया था। तो अब ये ऐसे कन्वर्ट हो गया, अब इसको इजीली कर, कर लेते हैं। कैसे, x equal to I plus F में कन्वर्ट करके सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको लिख देंगे हम I plus F plus three minus three F this equals to two I. तो यहाँ से क्या आ गया अपने पास, तो minus two F equals to I minus three, यानी टू एफ इक्वल्स टू हो गया, ये इधर आ गया तो थ्री माइनस आई, और टू एफ क्या होता है, दिस बिलोंग्स टू क्या हो गया, जीरो से लेकर टू के बीच में। टू एफ, एफ क्या होता है, जीरो से वन होता है ना फ्रैक्शनल पार्ट, तो वहाँ से जीरो से टू हो गया, तो यहाँ से क्या हो सकता है, three minus I lesser than two and greater than equal to zero. तो यहाँ से माइनस थ्री और कर दें तो minus I less than minus one and greater than equals to minus three. ठीक है, अब माइनस से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दें सारा साइन रिवर्स हो जाएगा, मतलब आई हो जाएगा इस बार ग्रेटर है तो लेसर देन हो जाएगा वन, अभी लेस देन है तो ग्रेटर देन वन हो जाएगा, अभी लेस देन है तो यानी ग्रेटर देन हो जाएगा तुम्हारा क्या थ्री। इसको ऐसे लिख देते हैं ना, तुम्हारा क्या है minus I greater than equal to minus three, यानी आई क्या हो गया less than equal to three. और क्या है तुम्हारा यहाँ minus I less than minus one, यानी आई क्या हो गया greater than one, greater than one. तो यहाँ से क्या आ जा रहा है I greater than one and less than equal to three. तो इसके बीच में क्या हो रहा है आई इक्वल्स टू ये है वन, सॉरी ये है वन, और क्या है इसके बीच में टू है, इसके बाद थ्री है, तो वन तो लेना नहीं है तुमको, उसके पहले इंटीजर कौन सा है दो है और तीन है, मतलब आई इक्वल्स टू क्या हो सकता है टू हो सकता है और थ्री हो सकता है, है कि नहीं। ओके, तो आई इक्वल्स टू टू हो सकता है, थ्री हो सकता है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे तो अपने पास क्या है two F equals to three minus I, तो यहाँ से एफ निकाल लेते हैं। तो एफ इक्वल्स टू अगर आई इक्वल्स टू मेरा टू हो जाए, टू हो जाए, आई इक्वल्स टू टू हो जाए तो एफ इक्वल्स टू क्या हो जा रहा है, F equals to one by two हो जा रहा है। अगर आई इक्वल्स टू मेरा थ्री हो जाए तो एफ इक्वल टू क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है। तो एक्स क्या होता है मेरा I plus F, I plus F. तो अगर मेरा आई इक्वल्स टू एक बार टू था, two plus one by two, F यहाँ पर टू पे कितना है वन बाई टू, यानी हो गया टू पॉइंट फाइव एक्स। और अगली बार में एक्स क्या हो जा रहा है, अगर आई इक्वल टू थ्री हो जाए तो एफ जीरो यानी थ्री, तो अगली बार में थ्री, एक बार टू पॉइंट फाइव। लेकिन देखो अभी हमने क्या एज्यूम किया था, x not equal to integer, x integer नहीं हो सकता इस केस के लिए, इस, इस केस के लिए एक्स इंटीजर नहीं हो सकता, तो यहाँ से एक्स मेरा इंटीजर आ रहा है इसीलिए इसको रिजेक्ट, रिजेक्टेड, क्योंकि इंटीजर तो नहीं हो सकता, ये वाला वैल्यू एक्सेप्ट होगा। तो मतलब मेरा सोल्यूशन क्या आ गया यहाँ से टू पॉइंट फाइव और एक जीरो, इसलिए x equal to zero comma two point five is solution, अपना आंसर रहा। और एक क्वेश्चन देख लेते हैं।
ओके, अपने पास एक नया क्वेश्चन है, mod of two x minus one equals to three greatest integer of x plus two fractional part of x, इसको सॉल्व करना है। अब मोड आ गया मेरे पास, तो अब मोड को ब्रेक करने के लिए हमको देखना पड़ेगा ये जीरो कब हो रहा है, तो x equal to one by two पे जीरो हो रहा है, यानी एक्स अगर greater than equal to one by two रखें, greater than equal to one by two रखते हैं, ये वैल्यू पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव में मोड का कोई मतलब नहीं है, यानी इसको हम लिख सकते हैं two x minus one equals to three into greatest integer of x plus two into fractional part of x. ठीक है, अब इसको हम सॉल्व कर जाएंगे पिछले वाले तरीका से, तो इसको हम टू को क्या लिखेंगे, I plus f, I plus f minus one equals to three I plus two f, f fractional part को बोल रहे हैं, आई इंटीजर को बोल रहे हैं, तो यहाँ से मेरा क्या आ गया टू आई, तो इधर से हो गया आई, और यहाँ से टू एफ से टू एफ चला गया, मतलब this equals to minus one, I equals to minus one आ गया अपने पास, और I greater than one by two होना चाहिए, लेकिन माइनस वन तो छोटा हो गया। और अच्छा एफ निकाल लेते हैं ना यहाँ से अभी, तो एफ में तो कुछ वेरिएबल आया नहीं ना अपने पास, देखो एफ तो कट गया यहाँ से, इसीलिए एफ इक्वल टू जीरो, एफ पे कोई डिपेंडेंसी ही नहीं है, तो यहाँ से ओवरऑल एक्स इक्वल टू क्या आ रहा है minus one, I plus f होता है ना, तो माइनस वन प्लस जीरो यानी क्या आ रहा है माइनस वन, लेकिन x greater than one by two होना चाहिए, मतलब ये, ये क्या है, ये तो less than one by two है ना, तो रिजेक्ट हो जाएगा, रिजेक्टेड, क्योंकि x should be greater than equals to one by two मेरा कंडीशन था, यहाँ पर माइनस वन आ गया, लेस देन हो गया one by two, less than one by two greater than चाहिए था, तो ये रिजेक्ट हो गया। ठीक है, अब आगे आते हैं, अगर मेरा x less than equal to one by two हो जाए तो ये वैल्यू कैसा हो गया, नेगेटिव हो गया, तो नेगेटिव को पॉजिटिव करने के लिए एक हमको माइनस देना पड़ेगा, इसीलिए हमने माइनस एक एक्स्ट्रा दे दिया, और two x minus one equals to three greatest integer of x plus two fractional part of x रहा। X less than one by two हुआ तो ये वैल्यू तो नेगेटिव हो गया है कि नहीं, एक्स इक्वल टू अगर तुम जीरो डाल दो तो ये माइनस वन, तो माइनस वन को प्लस करने के लिए एक एक्स्ट्रा माइनस देना पड़ेगा, इसलिए हमने ये माइनस दिया। अब मोड का कोई मतलब नहीं है, मोड हटा दिए, माइनस देने के बाद तो सब पॉजिटिव हो गया, इसलिए मोड को हटा दिए, तो two x minus one equals to three greatest integer of x plus two fractional part of x. अब इसको एज it is कर जाएंगे हम लोग, तो minus of two into I plus f और फिर माइनस माइनस को प्लस वन कर देते हैं, this equals to three I plus two f. अब यहाँ से क्या हो गया, इधर से टू आ गया तो फाइव आई और इधर माइनस टू प्लस तो, आ, तो इधर आ गया तो क्या हो गया plus four f, this equals to one, यानी four f equals to one minus five I. अब ये क्या होता है, four this, this belongs to zero से लेके फोर के बीच में, क्योंकि एफ जो होता है क्या होता है जीरो से लेके वन के बीच में, अब इसमें फोर से मल्टीप्लाई हो गया तो जीरो से फोर के बीच में, मतलब वन माइनस फाइव आई क्या होना चाहिए, greater than equals to zero होना चाहिए और लेसर देन फोर होना चाहिए। तो अब क्या करेंगे हम, इसमें दोनों तरफ माइनस वन करते हैं तो minus five I lesser than three and greater than equals to minus one. अब क्या माइनस फाइव से डिवाइड कर देते हैं दोनों तरफ, साइन तो रिवर्स हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा less than equals to minus one by minus five और इधर में आई और ये ग्रेटर का साइन तो फिर लेसर का साइन हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, साइन रिवर्स हो जाएगा, थ्री बाई माइनस फाइव। ठीक है, तो यहाँ से क्या आ गया I greater than Greater than three by minus of three by five and less than equals to one by five, ठीक है। ये तो आई है अपना, तो इंटीजर इसके बीच में क्या है, माइनस थ्री बाई फाइव से वन बाई फाइव के बीच में क्या हो सकता है इंटीजर अपने पास, तो आई इक्वल टू जीरो होगा ना, जीरो होगा, बिल्कुल सही। तो आई जीरो हो गया। अब इसको हम इसमें पुट कर देते हैं, इसमें पुट कर देते हैं तो एफ का वैल्यू आ जाएगा four f equals to one minus five i. यहाँ से तो आई का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो ये तो वन हो गया, मतलब f equals to one by four. तो एक्स अपने पास क्या आ गया, आई प्लस एफ, आई कितना है अपने पास जीरो है, प्लस वन बाई फोर, और ये हमको कितना less than equal to one by two से है, ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, इसीलिए x equal to one by four अपना सॉल्यूशन है, आंसर। आज के लिए इतना रखते हैं, ठीक है, क्योंकि देखो ना अपने पास कंडीशन क्या था, x less than equals to one by two चाहिए था हमको, ये अपना था ना, तो उसके हिसाब से x equal to one by four condition satisfy किया, तो यही अपना आंसर है। चलो आज के लिए इतना रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ग्राफ देखेंगे इसका सब कुछ का। चलो thank you.